जय हिंद मेरे साथियों, एमपीपीएससी की मुख्य परीक्षा हेतु समर्पित संस्थान antyodaya academy में आपका स्वागत है। साथियों, यहाँ पर हम daily mains practice दो हज़ार उन्नीस के टेस्ट क्रमांक पंद्रह, जो कि स्वास्थ्य एवं शिक्षा विषय का हमने लिया था, उसका विस्तृत विश्लेषण देखने जा रहे हैं। साथियों, यदि आप अपनी एमपीपीएससी की मुख्य परीक्षा की तैयारी को और ज़्यादा सुदृढ़ बनाना चाहते हैं तो हमारी मेंस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि पाँच सितंबर से प्रारंभ होने जा रही है। साथियों, यदि आप पैंतीस टेस्टों की विस्तृत श्रृंखला और उनके मॉडल उत्तरों को खरीदना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही हिस्ट्री के एक हज़ार प्रश्नों का संग्रह, उनकी थ्री मार्कर की पीडीएफ आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही में आप हमारी daily mains practice, जिसका कि हम डिस्कशन देख रहे हैं, इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी सेवाओं का लाभ लेने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए बिना विलंब किए हुए स्टार्ट करते हैं हमारे थ्री मार्कर प्रश्नों को। साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर लगातार निरंतर रूप से बहुत सारे ज्ञानवर्धक वीडियोस उपलब्ध करा रहे हैं। हमारा पहला थ्री मार्कर प्रश्न था आरोग्य सेतु ऐप। आरोग्य सेतु ऐप क्या था, इसे हमें थ्री मार्कर में लिखना था। आरोग्य सेतु ऐप कोविड नाइन्टीन को ट्रैक करने के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन है, जिसका विकास राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी कि एन आई सी के द्वारा किया गया था। आरोग्य सेतु ऐप सूचना प्रौद्योगिकी व इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक मंत्रालय का संयुक्त उद्यम है। इसे पोजीशनिंग आधारित कोरोना की स्थिति हेतु सुरक्षा व सावधानियों की जानकारी हेतु तैयार किया गया है। यह आप आरोग्य सेतु में लिख सकते थे। इसकी चौथा पॉइंट जरूर लिखें, क्योंकि यह पोजीशनिंग आधारित है, क्योंकि जब आरोग्य सेतु आप डाउनलोड करते हैं तो उसमें आपके जीपीएस को मस्ट रूप से ही चालू करने का बोला जाता है और उसका ब्लूटूथ भी ऑन करने को बोला जाता है, ताकि जिस ब्लूटूथ के आईपी एड्रेस पर कोरोना को गवर्नमेंट के द्वारा अपडेट किया है, यदि वह आपके संपर्क में आता है तो आरोग्य सेतु आपको नोटिफाई कर देता है। यह आरोग्य सेतु का थोड़ा सा कंसेप्ट है। आगे चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न था राष्ट्रीय आयुष मिशन। राष्ट्रीय आयुष मिशन को सितंबर दो हज़ार चौदह को प्रारंभ किया गया था। यह आयुष अस्पताल व मेडिसिन तंत्र में तीव्र और तकनीकी अध्ययन के लिए प्रारंभ किया गया है। राष्ट्रीय आयुष मिशन में प्राथमिक, जिला और समुदाय विकास केंद्रों में आयुष चिकित्सा पद्धति को विकसित करना है, इसका प्रमुख उद्देश्य है। ये आप इसके उद्देश्य में लिख सकते थे। साथ ही में राष्ट्रीय आयुष मिशन में राज्यों में आयुष प्रयोगशालाओं और बहुत सारे आयुष कॉलेजों की स्थापना भी की जा रही है। इस तरह से आप राष्ट्रीय आयुष मिशन को लिख सकते थे, जो कि सितंबर दो हज़ार चौदह में प्रारंभ हुआ था। आगे चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर, जो कि था वंदे मातरम योजना।
वंदे मातरम योजना को आपको थ्री मार्कर प्रश्न में लिखना था। वंदे मातरम योजना को दो हज़ार चार में केंद्र सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया है। इसका उद्देश्य शिशु एवं मातृ मृत्यु दर में कमी लाना है। इसके उद्देश्य को आप इस प्रकार से लिख सकते थे। साथ ही इसमें गरीबी रेखा के नीचे महिलाओं को निःशुल्क परामर्श सेवा प्रदान की जाती है। यह आप वंदे मातरम योजना में लिख सकते थे। आगे चलते हैं सार्वभौमिक प्रतिरक्षा अभियान। सार्वभौमिक प्रतिरक्षा अभियान क्या था, जिसे हम you I P भी बोलते हैं। उन्नीस सौ अठहत्तर में इसे लॉन्च किया गया था और उन्नीस सौ पचासी में यह वर्तमान प्रक्रिया के चरण में प्रारंभ हुआ है। You I P का लक्ष्य है कि एक वर्ष के शिशुओं को समस्त टीके लगवाना है। इस तरह से you I P को आप लिख सकते थे। साथ ही मिशन इंद्रधनुष भी इसी के अंतर्गत प्रारंभ किया गया है। यह आप इसमें बहुत अच्छे से लिख सकते थे you I P यानी सार्वभौमिक प्रतिरक्षा अभियान के अंतर्गत। अब चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर, जो कि था राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम। राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम उन्नीस सौ बासठ में प्रारंभ किया गया था और इसे उन्नीस सौ पंचानवे में संशोधित करके राष्ट्रीय तपेदिक नियंत्रण कार्यक्रम के अंतर्गत ला दिया गया। उन्नीस सौ संतानवे में डब्ल्यू एच ओ की अनुशासित प्रत्यक्ष निगरानी उपचार अल्फा विधि, जिसे हम डॉट्स प्रणाली कहते हैं, इसको इसमें प्रारंभ किया गया नाइनटीन नाइंटी सेवन से। राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम में भारत में समस्त रोग नियंत्रण कार्यक्रम इसी के तत्वाधान में चलाए जाते हैं। इस तरह से आप इसे लिख सकते थे। आगे चलते हैं हमारे सिक्स मार्कर प्रश्नों की ओर। सिक्स मार्कर प्रश्नों में हम यहाँ पर तीन प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला हमारा प्रश्न कौन सा है। सबसे पहला हमारा प्रश्न है विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्य लिखिए। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यों को इस तरह के यदि पॉइंट आते हैं तो आप सीधे कार्यों से ही स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहला है अंतर्राष्ट्रीय संगठन, जो कि वैश्विक स्वास्थ्य कार्यक्रमों को विकास व प्रोत्साहन व नेतृत्व करना, यह इसका प्रमुख कार्य है। और इसे आप इंट्रो के रूप में भी लिख सकते थे कि विश्व स्वास्थ्य संगठन एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो कि वैश्विक स्वास्थ्य कार्यक्रमों को विकसित एवं प्रोत्साहित करने में विश्व में नेतृत्व प्रदान करता है। साथ ही में अगला कार्य है विश्व स्वास्थ्य से जुड़ी हुई अन्य अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के मध्य समन्वय स्थापित करना एक अन्य कार्य है। साथ ही में विश्व कुपोषण की समस्या से ग्रस्त देशों में उचित कुपोषण नियंत्रण अभियानों के माध्यम से पोषण की उपलब्धता सुनिश्चित करना इसका एक अन्य कार्य है। आगे आप अगले बिंदु में लिख सकते थे स्वास्थ्य संगठनों और संस्थानों को तकनीकी व अनुसंधानात्मक सहायता उपलब्ध कराना, साथ ही में संक्रामक और असंक्रामक रोगों के उन्मूलन हेतु स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार करना। डब्ल्यू एच ओ आपदाओं के कारण उत्पन्न होने वाली स्वास्थ्य समस्याओं के लिए राहत कार्य भी संचालित करता है। साथ ही में स्वास्थ्य में वृद्धि हेतु रोगों के उन्मूलन के लिए राहत कार्य भी संचालित करना डब्ल्यू एच ओ का एक प्रमुख कार्य है। इस तरह से आप इस प्रश्न के उत्तर को लिख सकते थे। अब हम देखते हैं हमारा अगला सिक्स मार्कर क्वेश्चन, जो क्वेश्चन क्या था, कुपोषण के निवारण हेतु केंद्र व राज्य सरकार के प्रयासों को बताइए। हमको यहाँ पर भारत सरकार के द्वारा चलाए जाने वाले एवं मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाए जाने वाले कुपोषण निवारण संबंधी प्रयासों को बताना था।
तो हम चलते हैं, स्टार्ट करते हैं भारत सरकार के प्रयासों से। तो भारत सरकार ने बहुत सारी योजनाएं स्टार्ट की हैं, जैसे बाल आरोग्य और पोषण मिशन, अटल बाल मिशन एक्सप्रेस योजना, बाल शक्ति योजना जो कि दो हज़ार आठ से चालू है, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह जैसी योजनाएं, साथ ही में आई सी डी एस जिसे हम समन्वित बाल विकास योजना बोलते हैं जो कि उन्नीस सौ पचहत्तर से स्टार्ट की गई है, जिसमें बाल एवं मातृ के जितने भी कार्यक्रम हैं उनको एकत्रित कर दिया गया है। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम आदि इसमें अन्य कार्यक्रम हैं। अब देख लेते हैं मध्य प्रदेश सरकार के कौन कौन से हैं। तो मध्य प्रदेश सरकार में आप लिख सकते थे राष्ट्रीय पोषण माह है, मंगल दिवस का प्रारंभ, दस्तक अभियान, लालिमा योजना, संजीवनी अभियान जो कि गर्भवती महिलाओं के लिए है, पूरक पोषण वितरण कार्यक्रम, सरदार पटेल निःशुल्क औषधि वितरण योजना को आप इसमें सम्मिलित कर सकते थे। इस तरह से आप इसे पूरा कर सकते थे। अब चलते हैं हमारे आगे अगले और अंतिम थ्री सिक्स मार्कर प्रश्न की ओर, जो कि था मध्याह्न भोजन व्यवस्था का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। हमको यहाँ पर मध्याह्न भोजन योजना को आलोचनात्मक रूप से वर्णित करना था। तो चलिए सबसे पहले इंट्रो देख लेते हैं। इंट्रो में क्या लिख सकते हैं हम इसमें कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को देश के चौबीस सौ आठ ब्लॉकों में प्रारंभ की गई, परंतु वर्तमान में प्रत्येक जिले में संचालित है मध्याह्न भोजन योजना। यह हमारी योजना है जिसका उद्देश्य क्या था, जो कि बच्चों को स्कूली स्तर पर पूरक पोषण व स्वास्थ्य विकास हेतु भोजन उपलब्ध कराने हेतु समर्पित थी। इस प्रकार यह एक मध्याह्न भोजन योजना का इंट्रो हम यहाँ पर देख सकते थे। अब हमको मेन बॉडी पर आना है जो कि है आलोचनात्मक वर्णन। तो चलिए मेन बॉडी पर चलते हैं। आलोचनात्मक मूल्यांकन में हमको कुछ नेगेटिव इसके तथ्य बताने थे तो वो हम बताएंगे। देखो, कार्यक्रम का बजट कम होने से पर्याप्त भोजन घटकों की व्यवस्था नहीं हो पाती है, ये एक इसका प्रमुख <clears throat> negative point है। साथ ही में पिछड़े व जनजातीय क्षेत्रों में भोजन समय पर उपलब्ध एवं मानक के आधार पर उपलब्ध नहीं हो पाता है। और देखा यह गया है एक सर्वे के अनुसार कि अस्सी प्रतिशत स्कूलों में मेनू के आधार पर भोजन की व्यवस्था ही नहीं हो पाती है। अर्थात जो मेनू प्रदान किया गया है कि किस दिन क्या भोजन प्रदान किया जाएगा बच्चों को, वह मानकों के आधार पर और उस प्रकार की व्यवस्था ही नहीं है बहुत सारे अस्सी प्रतिशत स्कूलों में। इस तरह से आप ऐसे लिख सकते हैं। साथ ही कार्यक्रम में सामाजिक भेदभाव होता है और भ्रष्टाचार भी होता है। सामाजिक भेदभाव से अर्थात ग्रामीण इलाकों में चलने वाली जाति प्रथा इसका एक प्रमुख उदाहरण है, जिसमें कि निम्न जाति वर्ग के बच्चों को अलग बिठाया जाता है और उच्च जाति वर्ग के बच्चों को अलग बिठाया जाता है। इस प्रकार से सामाजिक भेदभाव की समस्या भी इसमें देखने को मिली थी। बल्कि इसका उद्देश्य यह था कि ये जो सामाजिक भेदभाव है इसे स्कूली स्तर पर दूर किया जाए, यह जो भेदभाव जन्म ले रहा है बचपन से उसे खत्म किया जाए, यह मध्याह्न भोजन योजना का एक अन्य उद्देश्य था। किंतु इसका ही यह नेगेटिव पॉइंट है कि वह दूर नहीं हो पा रहा है। साथ ही में भोजन स्थान व रसोई तथा रसोई कर्मचारियों का साफ सफाई व स्वच्छता का अभाव, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं लोग, इसलिए इस पॉइंट को आप यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं। अन्य स्थानीय राजनीति का हस्तक्षेप व अधिकारियों का निरीक्षण ना करना इसका अन्य एक नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि लोग आते ही नहीं है चेक करने की किस प्रकार से यह व्यवस्था चल रही है अधिकारी जन, और राजनीति का, स्थानीय राजनीति जो लोकल पॉलिटी होती है उसका हस्तक्षेप होता है, जिससे कि भ्रष्टाचार को और ज़्यादा बढ़ावा मिलता है, इसलिए यह भी इसमें नेगेटिव पॉइंट एक हो सकता है। इस तरह से आप इसे लिख सकते थे। आगे चलते हैं हमारे फिफ्टीन मार्कर प्रश्न की ओर। यहाँ पर हम एक फिफ्टीन मार्कर को डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं, तो आइए देखते हैं।
हमारा यहाँ पर पंद्रह मार्क का प्रश्न था, भारत और मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धता एवं उसकी स्थिति का वर्णन कीजिए। तो हम सबसे पहले एक छोटा सा इंट्रो देखेंगे। किसी भी देश के विकास के लिए स्वास्थ्य मानव पूंजी का होना एक आवश्यक घटक होता है। स्वास्थ्य सेवाओं के किफ़ायती न होने से हर साल लगभग छह दशमलव तीन करोड़ आबादी गरीबी से जुड़े खतरों का सामना कर रही है। भारत स्वास्थ्य सेवाओं पर मात्र अपनी जी डी पी का एक पॉइंट दो परसेंट खर्च करता है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर बहुत ज़्यादा कम है। यह आप आपने इंट्रो में स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धता और उन पर होने वाले खर्च को आपने एक छोटे से हिस्से में बता दिया। अब हम चलते हैं मेन बॉडी पर। तो हम यहाँ पर हेडिंग डालेंगे स्वास्थ्य उपलब्धता, शहरी व ग्रामीण स्वास्थ्य की विषमता। पहले शहरी और ग्रामीण स्थल को बता देंगे। ग्रामीण क्षेत्रों की स्थिति बहुत ज़्यादा दयनीय है। जनजातीय क्षेत्रों में निम्न मूलभूत सुविधाओं की कमी है, मतलब जो मूलभूत सेवाएं हैं उनकी बहुत ज़्यादा कमी है। मातृ व शिशु मृत्यु दर सूचकांकों में अनियमितता है। साथ ही में चालीस प्रतिशत स्वास्थ्य केंद्रों में पैरामेडिक्स स्टाफ की कमी है। इस तरह से आप इसे यहाँ पर लिख सकते थे। स्वास्थ्य पर व्यय की यदि हम बात करें तो वैश्विक औसत व डब्ल्यू एच ओ के मानकों की तुलना में अत्यंत कम है। जो मानक हैं भारत में, वह जो वैश्विक औसत होना चाहिए और विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा जो मानक तैयार किए गए हैं उनकी तुलना में बहुत ज़्यादा कम है। साथ ही में समुचित अधोसंरचना का विकास भी नहीं हो पा रहा है, यह भी एक अन्य समस्या है। बेहतर स्वास्थ्य प्रणाली के लिए जी डी पी का पाँच प्रतिशत खर्च होना चाहिए, लेकिन वो नहीं हो पा रहा है, इसलिए भी यह सारी समस्याएं जन्म ले रही हैं। निजी अस्पतालों में जाने की व्यवस्था, लगभग चौबीस प्रतिशत गरीब अपनी आय से अधिक चिकित्सा पर व्यय करते हैं। यह एक कड़ी सच्चाई है कि चौबीस प्रतिशत जो गरीब हैं ना, वे अपनी आय से अधिक चिकित्सा पर खर्च करते हैं, इसीलिए वे और ज़्यादा गरीब रह जाते हैं और कर्ज के कुचक्र में फंस जाते हैं। साथ ही में गांव की चौरासी प्रतिशत आबादी निजी अस्पतालों में जाने को विवश है, जो कि अनावश्यक खर्चे और जांच को वहन करने के लिए भी विवश है। इस तरह से आप निजी अस्पतालों में जाने की व्यवस्था को भी यहाँ पर लिख सकते हैं। गर्भधारण संबंधित स्वास्थ्य पर जानकारी का अभाव, प्रसव पूर्व एवं प्रसव पश्चात प्रोग्रेसिव रिपोर्ट का उचित मूल्यांकन नहीं हो पाता। साथ ही में सुरक्षित गर्भपात न होने से माताओं या जननियों की मृत्यु हो जाती है। एक डाटा की यदि बात करें तो प्रतिवर्ष चार लाख चार सैंतालीस हज़ार पाँच सौ महिलाओं का प्रसव काल के दौरान ही मृत्यु हो जाती है, यह एक रिकॉर्ड के अनुसार बताया गया है। अत्यधिक जनसंख्या का दबाव होना एक अन्य स्वास्थ्य की स्थिति को जटिल बनाता है। जैसे डब्ल्यू एच ओ तथा वैश्विक औसत से बहुत ज़्यादा अधिक जनसंख्या पर एक डॉक्टर उपलब्ध होता है। तीव्र जनसंख्या वृद्धि व जागरूकता का अभाव संक्रामक बीमारियों के फैलने का अधिक खतरा बना देता है, यह भी एक अन्य समस्या है। साथ ही हमारे देश में निजी अस्पताल बहुत ज़्यादा महंगी सेवाएं उपलब्ध कराते हैं, तो यह भी एक अन्य स्वास्थ्य की खतरनाक स्थिति है। सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों तथा आधारभूत संरचना का अभाव है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा कमी है, यह पॉइंट हम आगे भी देख चुके हैं। स्वास्थ्य सेवाओं की उच्च आय वाले वर्गों तक ही पहुंच है, क्योंकि निम्न गरीब आय जो होता है वह निजी अस्पतालों में ज़्यादा नहीं जा पाता है। आगे हमने देखा कि चौबीस प्रतिशत गरीब जो है वह विवश है।
चिकित्सा व बिस्तरों की अनुपलब्धता। क्या भारत में आवश्यकता से कम बिस्तर है और जी डी पी का खर्च कम है चिकित्सा के क्षेत्र में, इसीलिए यह सब समस्याएं उत्पन्न होती हैं। अब स्वास्थ्य की स्थिति पर चर्चा करें कि किस प्रकार संरचना है स्वास्थ्य की भारत में, तो भारत में त्रिस्तरीय स्वास्थ्य संरचना है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, उप स्वास्थ्य केंद्र और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, इस तरह से ये बटे हुए हैं। ग्राम स्वास्थ्य तदर्थ समिति समुदाय व शासन के मध्य सेतु का कार्य करती है। आरोग्य केंद्रों में सुधार व क्रियान्वयन हेतु जागरूकता पर सामुदायिक अभियान चलाती है ग्रामीण तदर्थ समिति। साथ ही में संपूर्ण स्वास्थ्य सुदूर अभियान, इस तरह के कुछ अभियान हैं जो कि चलाए जा रहे हैं स्वास्थ्य स्थिति को सुधारने के लिए। ग्रामों में गाँवों में ग्राम आरोग्य केंद्रों की स्थापना, लगभग बावन हजार गाँवों में ग्राम आरोग्य केंद्रों की स्थापना की गई है। यह प्राथमिक स्तर पर स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराते हैं, स्वास्थ्य शिक्षा व जागरूकता का प्रचार प्रसार करते हैं और संविदा के आधार पर पैरामेडिक्सों की उपलब्धता भी कराते हैं। ग्रामीण स्तर पर कार्य करने वाले चिकित्सक कौन कौन से होते हैं? ए एन एम, जिसे ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ बोला जाता है, साथ ही में आशा सहायक सहायक और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं अन्य सहायिका तदर्थ समिति के सदस्य होते हैं। इस तरह से हम इस प्रश्न के उत्तर को लिख सकते थे। अब हम यहाँ पर निष्कर्ष की बात करते हैं तो छोटा सा निष्कर्ष हम दे देते हैं कि उपरोक्त तथ्यों से स्पष्ट हो जाता है कि भारत में स्वास्थ्य सेवाओं की स्थिति संतोषजनक नहीं है और न ही तकनीकी व आधारभूत संरचना पर्याप्त है, जो कि सामाजिक व स्वास्थ्य संरचना के साथ स्वतः ही आ जाती है। अतः यह स्पष्ट करती है कि एक बेहतर स्वास्थ्य सेवा के लिए समस्त समस्याओं का निवारण करना आवश्यक है, जो कि बिना आर्थिक सुधार के संभव नहीं है। अर्थात हमें जी डी पी के खर्च को स्वास्थ्य क्षेत्र में बढ़ाना होगा, तभी इन सभी समस्याओं का निपटारा हो सकेगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।